एक लहरी महाशय करके एक योगी थे, बहुत कमाल के योगी थे। उनके पास एक आदमी आया, फोटोग्राफर, बोलता है मैं आपकी फ़ोटो खींचूंगा। तो बोलते हैं नहीं खींच पाओगे, रहने दो। ऐसे कैसे, आप ध्यान करिए मैं खींचूंगा। बेचारा जितनी बार फ़ोटो खींचे उसके कैमरे में उनकी फ़ोटो ही नहीं आए। पच्चीसों बार ट्राई कर लिया। उसके बाद हाथ जोड़ करके रोने लगा, बोलता है मुझे आपकी फ़ोटो खींचनी है। उन्होंने कहा ठीक है चलो अब खींचो। फिर खींच लिया, आ गई फ़ोटो। ऐसे मुस्कुरा रहे हैं, वही एक फ़ोटो है उनकी। बोलते हैं जब तक मैं नहीं चाहूँगा तुम मेरी फ़ोटो नहीं खींच सकते।
क्या नाम है?
लहरी महाशय, महाअवतार बाबा उनके शिष्य लहरी महाशय थे। ये वो लोग थे जो धारणा और ध्यान कर पाते थे। ये वो लोग थे जिनको इस दुनिया की चीज़ें बहुत कम डिस्टर्ब करती थीं। ये वो लोग थे जिनका 24 घंटे अपने mind को एनर्जी बचाना, इकट्ठा करना। यही फोटो थी। उन्होंने कहा ठीक है अब तुम बोलो तो मैं खींच दूंगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसका नाम है Patanjali yogasutra. और अगर आप मिस्टर इंडिया बनना चाहते हैं तो आज की क्लास आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। मिस्टर इंडिया पिक्चर देखी है आपने? हाँ, अनिल कपूर की एक फिल्म थी, उसमें घड़ी पहनता था एक और उसको स्विच ऑन कर देता था तो गायब हो जाता था। तो आज के सूत्र में पतंजलि ने बताया है कि कैसे एक योगी गायब हो सकता है। तो आज का वीडियो देखिए और गायब हो जाइए। <laughs> नहीं, ये बहुत एडवांस्ड स्टूडेंट्स के लिए है जिनका यम नियम आसन प्राणायाम ये परफेक्ट हो चुका है। उनके मन में बिल्कुल विचारों की एनर्जी वेस्टेज नहीं होती, उनका इमोशंस कहीं और वेस्ट नहीं होता, उनकी लाइफ 24 घंटे अपने ब्रेन की एनर्जी इकट्ठा करती रहती है और गहरे ध्यान के लिए वो प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि इसके आगे निकल गए हैं, जिसकी लाइफ एक तरह से चौबीसों घंटे प्राणायाम चल रहा है। प्राणायाम मतलब वो जो कुछ भी देखता है उसको देखने के बाद दिमाग में केवल ये चलता रहता है कि ये चीज़ मुझे करना है, ये नहीं करना, मतलब ये देखना है, ये नहीं देखना। वो किसी से बोलता है तो बोलने से पहले ही उसका mind फिल्टर कर देता है कि ये चीज़ मुझे बोलना है, ये नहीं बोलना। वो जब कुछ सुनता है तो जो चीज़ उसको हर्ट करने वाली होती है उसको सुनता ही नहीं, सुनता है तो भी छोड़ देता है, सुनकर छोड़ देता है, आगे बढ़ जाता है। उसका पूरा ब्रेन एक मशीन बन गया है एनर्जी को इकट्ठा करना, इकट्ठा करना और कंसंट्रेट करना, इसको बोलते हैं धारणा। जब आपका mind अभी फ़िलहाल क्या कर रहा है, एनर्जी ले रहा है और डिसिपेट कर रहा है, बिखरा रहा है, खर्च कर दे रहा है, ख़त्म कर दे रहा है।
सोचने में, अलग-अलग फीलिंग्स को एंजॉय करने में, दुखी होने में, खुश होने में और कुछ न कुछ एक्टिविटी करने में। और इसी प्रोसेस में वो बेचारा एक कचरा बना रहा है। उस कचरे का नाम है अहंकार। उसको पता भी नहीं चलता कि मैं दुखी क्यों हो रहा हूँ। वो दुखी इसलिए हो रहा है because बाहर से जो भी एनर्जी आ रही है उसका काम था उसको इकट्ठा करना और उसको धारणा, ध्यान, समाधि बनने देना, लेकिन बेचारी इकट्ठी हो ही नहीं रही है। तो जो लोग एडवांस्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये सूत्र लिखे गए थे। तो मैं इसलिए आपके साथ पढ़ रहा हूँ ताकि आपको इंस्पिरेशन मिले कि आपके ही ब्रेन और बॉडी में इस तरह की चीज़ें पॉसिबल हैं, मुमकिन हैं। आज का सूत्र कह रहा है, by concentrated meditation upon the distinction between the form and body, those properties of the body which make it visible to the human eye are negated and the yogi can render himself invisible. जब कोई इंसान कॉन्सेंट्रेटेड meditation करता है और वो शरीर को रूप से अलग देख पाता है, distinction between form and body. अभी अपने आप में सवाल यही है, शरीर और रूप अलग कैसे है? Those properties of the body which make it visible to the human eye, तो शरीर के कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो आंखों को शरीर को देखने में मदद करती हैं, आर निगेटेड, उसको गायब कर देता है। जैसे मैं आपको देखूं और मेरा mind आपको पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट करके देखे, तो मेरे अंदर में दो चीज़ें हैं, एक तो मैं हूं जो इस शरीर में रहता है और एक शरीर है, ये दोनों अलग-अलग हैं। लेकिन नॉर्मली शरीर को ही हम लोग अपना मैं मानते हैं। कह रहे हैं जब कोई आदमी कॉन्सेंट्रेटेड meditation करता है और शरीर को रूप से अलग देख पाता है, शरीर को फॉर्म से अलग देख पाता है। कृष्णमूर्ति बोला करते थे, किसी भी इमोशन को नाम मत दीजिए। इसको थोड़ा पहचानेंगे तो आप इस ध्यान को कोशिश कर सकते हैं। मान लीजिए आपके मन में बहुत ज़ोरों से गुस्सा आया, तो आपको तुरंत का रिएक्शन ही रहेगा कि इस आदमी ने मुझे गुस्सा दिलाया। मान लीजिए आपके अंदर में सेल्फ अवेयरनेस है और आपने कुछ बोला नहीं, आपने ये बात नहीं मानी कि किसी और ने मुझे गुस्सा दिलाया, आप खाली ये बोलते हैं मुझे गुस्सा आया। आप एक योगी हैं भाई, और आप कहते हैं नहीं नहीं मुझे गुस्सा नहीं चाहिए, मुझे शांत रहना है। कृष्णमूर्ति एक स्टेप और आगे जाते हैं, बोलते हैं आप अपने गुस्से को गुस्सा भी मत बोलिए।
वो एक एनर्जी है। जैसे पानी होता है, बाल्टी में पानी होता है, बोतल में पानी होता है, उस पानी को अगर आप गैस पे रख दे तो गर्म पानी हो जाता है, उस पानी को फ्रिज में रख दे तो ठंडा हो जाता है, उसको फ्रीज़र में रख दो तो बर्फ़ बन जाता है। ऐसे ही हमारे अंदर में इमोशंस की एनर्जी है, भाव की एनर्जी है, और वही सबसे ज़्यादा होती है हमारे अंदर में। अगर उसको आप नाम नहीं देते हैं, उसको गुस्सा, दुख, प्यार नाम नहीं देते हैं, तो वो एनर्जी धीमे धीमे आपको परसीव होती है, महसूस होती है। ये वही एनर्जी है जो रात को सोते समय आपसे अलग होती है। जब आप किसी को ध्यान से देखते हो और उस देखने की वजह से आपके मन में विचार नहीं आते हैं, तो धीमे धीमे आप उस आदमी के अंदर में वो और उसका शरीर दोनों अलग अलग दिखाई देगा। अभी क्या होता है, आप किसी को भी देखें, तुरंत देख करके या तो वो आदमी अच्छा लगता है या ख़राब लगता है, उसे गाली देने का मन करता है या उससे दोस्ती करने का मन करता है, या तो हम उससे इम्प्रेस हो जाते हैं या हमको लगता है ये आदमी बदतमीज़ है। तुरंत हमारा mind टाइपराइटर की तरह, कंप्यूटर की तरह कुछ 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 बोलना शुरू करता है। जब ये बंद हो जाता है, जब आपका mind कॉन्सेंट्रेटेड meditation, मतलब आप देखते हैं देखते हैं, लेकिन आप किसी विचार के साथ में आपको नहीं चाहिए विचार। विचारों की खास क्वालिटी है, जब तक आप उनको सुनते हैं, जैसे आपका कोई दोस्त है, वो बोल रहा है, आप हम्म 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 कर रहे हैं और बीच बीच में उसके सवालों का जवाब भी दे रहे हैं, तब तो बोलता रहेगा। लेकिन अगर वो बोल रहा है और आप सो गए तो चुप हो जाएगा। यहाँ पर आपको सोना नहीं है, आपका मन जो बोलता है आप उसको हाँ या ना ना बोलें। आपके सामने कोई आदमी आया, वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, वो जैसे आपके आंख के सामने आता है आपके अंदर में क्रोध डेवलप हो जाता है। उस क्रोध को आप देखें, पहचानें और उसको बोलते हैं जो भी आवाज़ आ रही है बाद में। कल मेरे क्लास में यही हुआ था, मीटिंग चल रही थी, उसमें से एक लेडी ने कहा सर आप गलत बोल रहे हैं, मेरे हिसाब से आप गलत बोल रहे हैं। मैंने कहा मैडम आपकी बात ठीक है, गलत बोल रहा हूँ, लेकिन इस समय जो क्लास चल रही है उसको ख़त्म कर लें। मैंने उस बातचीत को बहस का मुद्दा नहीं बनाया। क्यों? Because मुझे अपने काम को, अपनी क्लास को पढ़ाना था आगे। आपके सामने एक आदमी आया, वो कुछ भी कहता है, क्या उस आदमी को उस आदमी की तरह देख सकते हैं, ना कि अपने दुश्मन की तरह? क्या अंतर है?
जब आप किसी को अपने दुश्मन की तरह देखते हैं तो उसने क्या क्या किया था वो याद आता है, पास्ट याद आता है। और जब उस आदमी को उस आदमी की तरह देखते हैं तो एक बेचारा हाड़ मांस दिखाई देता है, बाल दिखाई देते हैं, उसके कपड़े दिखाई देते हैं, उसके हाथ में अगर चेन पहन रखी है, काजल लगा रखा है, जो जो कुछ भी उस जो दिख रहा है साक्षात वो दिखता है। जब आपको लोग दिखते हैं साफ साफ तुरंत का तुरंत दिखाई देता है, तब आपकी आंखें, आपकी आंखों में भी दो एनर्जी है। एक तो आपकी आंख है जिसके थ्रू आप देखते हैं, लेकिन देखती आंखें नहीं है, देखती चेतना है। इसलिए जब आप सो जाते हैं और स्वप्न में जाते हैं तब भी आप देख पाते हैं, ढेर सारी चीजें देखते हैं, आंखें तो बंद होती हैं। पतंजलि कहते हैं हमारे इंद्रियों के अंदर में कोई चीज़ होती है जो देखती है। जब वो जीभ में से निकलती है तब वो टेस्ट लेती है, जब वो कान में से निकलती है तब वो आवाज़ देखती है, जब वो आंखों से निकलती है तब दृश्य देखती है, लेकिन देखती वो चेतना है। लेकिन बेचारी वो चेतना कहाँ खर्च हो जाती है? किसी को देखा और तुरंत वो चेतना कहाँ खर्च हो जाती है? विचारों में। और विचार चलते रहते हैं। क्यों? क्योंकि हम उसको हाँ ना और अपनी बात भी जोड़ते हैं। मैं इस आदमी को क्यों अपना दोस्त मानूं, और मुझे पता है ये ऐसा ही करेगा, और दो मिनट बाद वो वैसे ही कर देता है। क्या गौतम बुद्ध को नहीं पता था अंगुलीमाल खूनी है? क्या वो नहीं जानते थे कि ये बाद में फिर से खून करेगा? जानते थे, लेकिन गौतम बुद्ध ने अंगुलीमाल के शरीर को और उसकी चेतना को अलग-अलग देखना शुरू किया। उन्होंने देखा कि हाँ ठीक है, इसने बहुत से लोगों को मारा है, लेकिन वो इसका दुख था, इसकी तकलीफ थी, ये नहीं था। हम दोनों को साथ में देखते हैं। जैसे एक झुंड में जानवर आते हैं तो हमको झुंड दिखाई देता है, ऐसे हमारे सामने होते तीन हैं, एक बुद्धि होती है, एक भाव होता है, एक शरीर होता है। हमको तीनों एक साथ एक दिखाई देते हैं। हमको वो आदमी, उसका पास्ट और वो अलग-अलग नहीं दिखता। इसलिए अब से किसी को देखिए तो चाहे पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए आप लोगों को देखिए और विचारों को हटाकर देखिए, दो सेकंड के लिए, पाँच सेकंड के लिए। पतंजलि कहते हैं अगर एक योगी इतना समझदार हो जाएगा कि उसको विचार नहीं आते या विचारों के साथ उसका बहुत ताल्लुक नहीं है, तब उसकी आंखें बंद कर दीजिए तब भी देख लेता है वो।
मेरे साथ हुआ था, मतलब मेरे पापा के साथ हुआ था। मैं तो घर छोड़ के भाग गया था। एक कोई बहुत बड़ा साधु था, उसको मेरे पिताजी ने मेरा कपड़ा दिया, मेरे शर्ट का कपड़ा, सूट का कपड़ा। मैं घर छोड़ के भाग गया था। उसने कपड़ा टच किया और उसने एड्रेस लिख के बता दिया कि यहाँ पर आपका बेटा मिलेगा, और उसने ये भी बता दिया कि जब आप जाएंगे तो वो अपने आप तो आपसे मिलने आएगा। और यही हुआ था। उसने तो भविष्य देख लिया। इसका मतलब देखने वाली चीज़ें खाली आंख नहीं है, कोई ऐसी चीज़ है जो देखती है और वो भा जो भू, वो भूत और भविष्य दोनों को देख सकती है। लेकिन उसको पकड़ने के लिए, उसको यूज़ करने के लिए क्या चाहिए आपको? विचारों से अपने आप को दूर करना पड़ेगा, कंप्लेन से दूर करना पड़ेगा। एक लहरी महाशय करके एक योगी थे, बहुत कमाल के योगी थे। उनके पास एक आदमी आया, फोटोग्राफर, बोलता है मैं आपकी फ़ोटो खींचूंगा। तो बोलते हैं नहीं खींच पाओगे, रहने दो। ऐसे कैसे, आप ध्यान करिए मैं खींचूंगा। बेचारा जितनी बार फ़ोटो खींचे उसके कैमरे में उनकी फ़ोटो ही नहीं आए। पच्चीसों बार ट्राई कर लिया। उसके बाद हाथ जोड़ करके रोने लगा, बोलता है मुझे आपकी फ़ोटो खींचनी। उन्होंने कहा ठीक है चलो अब खींचो। फिर खींच लिया, आ गई फ़ोटो। ऐसे मुस्कुरा रहे हैं, वही एक फ़ोटो है उनकी। बोलते हैं जब तक मैं नहीं चाहूँगा तुम मेरी फ़ोटो नहीं खींच सकते।
क्या नाम है?
लहरी महाशय, महाअवतार बाबा, उनके शिष्य लहरी महाशय थे। ये वो लोग थे जो धारणा और ध्यान कर पाते थे। ये वो लोग थे जिनको इस दुनिया की चीज़ें बहुत कम डिस्टर्ब करती थी। ये वो लोग थे जिनका 24 घंटे अपने mind को एनर्जी बचाना, इकट्ठा करना, यही फोटो थी। उन्होंने कहा ठीक है अब तुम बोलो तो मैं खींच दूंगा। कोई ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए हम सामने वाले को अलाउ करते हैं देखने के लिए। मेरी आंखों से निकलती है, आपकी आंखों से निकलती है, और अगर मैं अपनी आंखों से आपकी आंखों के थ्रू डिस्कनेक्ट कर दूं तो आप मुझे नहीं देख सकते। बड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसके लिए आपको अपने घर का कचरा निकालना पड़ेगा, विचारों को निकालना पड़ेगा। मतलब निकालना ऐसा नहीं कि आप निकाल के फेंक देंगे। आप ये ऐसा है जैसे कि आप खेती नहीं करते हैं। जब आप खेत में काम करते हैं तो आप ऐसे फसल हटा देते हैं जो आपको नहीं चाहिए। जो पौधा, जो पेड़ चाहिए वही आप उगाते हैं। ऐसे ही जो विचार आपको चाहिए, आप आजकल हम लोग Patanjali yogasutra पढ़ रहे हैं या कोई किताब की किताब, कोई किताब पढ़ रहे हैं, चाहे पैसे के बारे में, चाहे आप उन विचारों को रखिए, बाकी सब कचरा उसके ऊपर ध्यान मत दीजिए, उसको पानी मत दीजिए, अपना ध्यान मत दीजिए।
और पतंजलि कहते हैं और ये ताकत बाकी सभी सिद्धियों की तरह अपने आप मिलती है। जब आप आगे बढ़ते हैं, ध्यान में आगे बढ़ते हैं, तो ये अपने आप मिलती है। कह रहे हैं कि ये ताकत खोजनी नहीं चाहिए, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कुछ डिसाइपल्स, कुछ योगी उसको दिखाने में टेम्पटेड हो जाते हैं, मन करता है दिखा दे दूसरों को। और कहते हैं आगे कि अगर आपने अपनी पावर को दिखाना शुरू किया तो ये सब पावर आपकी नहीं है, mind की नहीं है। किसकी पावर है ये सब? ईश्वर की। और ईश्वर देखता है तुम अच्छा टाइम पास कर रहे हो, तो आपसे वो अपने आप को अलग करके एक विटनेस के रूप में बैठ जाएगा, साक्षी के रूप में। अभी फिलहाल साक्षी के रूप में है, क्योंकि हम अपने शरीर को, अपनी ज़िंदगी को ईगो के लिए जी रहे हैं, दिखावे के लिए जी रहे हैं, भगवान को जानने के लिए नहीं। जिस दिन ईश्वर को लगता है कि हाँ हम पूरी तरह से उसके लिए डेडिकेटेड हैं, ईश्वर उसके साथ कनेक्ट करता है। और जैसे उसको दिखाई देता है तुम ये दुनिया के लिए, इस फालतू चीज़ के लिए जो मरने वाली दुनिया है उसके लिए तुम मेरी पावर को यूज़ कर रहे हो, तो डिस्कनेक्ट कर देते हैं और वो साक्षी की तरह अंदर बैठ जाते हैं। और फिर जो आदमी इतना एडवांस हो जाता है उसको पावर मिल गई, ईश्वर बोलते हैं ठीक है कर लो एंजॉय, तुम दिखा लो ताकत। फिर उसके कई जन्म इसी तरह से जाते हैं ताकत दिखाने में। Some disciples learn this the hard way. और कुछ लोग ऐसे होते हैं बेचारे जो बीसियों पचासों जन्म कभी कोई तंत्र मंत्र की कोई कोई साधना कर करके दूसरों को खाली इम्प्रेस करते रहते हैं, लेकिन सफ़र करते रहते हैं। इतनी बदकिस्मती की चीज़ है। दस में से सात डिसाइपल भटक जाते हैं। जैसे उनके पास पावर आती है, भटक करके गुरु को छोड़ देते हैं, ज्ञान को छोड़ देते हैं। They mess up the progress. जो इतनी प्रोग्रेस की थी सब बर्बाद कर देते हैं। जब हम अपने विचारों को कम करते हैं तो ऑटोमेटिक प्रोग्रेस होती है। जब आप धारणा तक पहुंचते हैं, सब में फॉल वे साइड, कुछ वहीं पर भटक जाते हैं। कि कंप्यूटर में कोई फाइल है, कंप्यूटर की फाइल होती है एक कोडेड पैटर्न। हमने कुछ कोड लिखा तो कंप्यूटर चलने लगा। मान लीजिए वो सॉफ्टवेयर हटा दीजिए जिसमें से पिक्चरें चलती हैं, तो आपकी फिल्म नहीं चलेगी। जो डिसाइपल इतना आगे बढ़ जाता है कि उसको पूरा ब्रह्मांड कोड की तरह दिखाई देता है, तो उसके लिए अपना बॉडी भी कोड की तरह ही है, और वो जब चाहे अपने mind से अपने कोड को माइनस कर देता है और वो अदृश्य हो सकता है। इसलिए आपके नीम करोली बाबा हैं, वो कभी यहाँ दिखते थे, कभी वहाँ दिखते थे, दस सेकंड के अंदर चार किलोमीटर दूर दिखते थे।
क्योंकि वो शरीर केवल एक एक स्क्रीन है जहां पर वो दिखते थे, उन्होंने वो स्क्रीन कहीं और पैदा कर ली। इसको चमत्कार की तरह मत देखिए, इसको देखिएगा योग साधना में मिला हुआ एक, एक बाई प्रोडक्ट। शुरुआत कैसे करेंगे? अपने विचारों को कम कैसे करेंगे? शुरू कैसे करते हैं? आज किया था थ्री स्टेप ब्रीदिंग, पाँच मिनट के लिए थ्री स्टेप ब्रीदिंग किया करिए, पाँच मिनट दस मिनट। और उन लोगों के पास तो ज़रूर जाके दर्शन किया करिए जो आपके सो कॉल्ड दुश्मन हैं। उनको देख करके देखिए आपका मन कितना आसानी से डिस्टर्ब हो सकता है। अपनी सांस को गहरा करके देखिए, उनको देखकर गुस्सा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आमतौर पे हमारा मन वहीं रहना चाहता है जो हमको अच्छे लगते हैं। तो ये था सूत्र ऑफ इनविजिबिलिटी, अदृश्य होने का सूत्र। इसके चक्कर में मत पड़िएगा, अपने मन को ईश्वर को जानने के लिए लगाते रहिए, ठीक है।